लेकिन अपराज कोई लगी निकार है यह है अज़ा कौन सा हमने अपराज किया था जूर जो है तुरंट उन्हों निमारना इस्टार्ट कर दिया है अपराज नंबर गारी हम लोग बैठे थे अपराज उत्रे अपराज उचने लगे शरीर पर गहरे और नीले निशान आखों में डर और लड़कडाती जुबान सवाल ये आखिर हमारा कसूर क्या था क्यों मारा हमें क्या आजादी से घूमना गुना है अगर है तो योगी सरकार की जीरो टॉर्लेंस की नीती का क्या मतलब पुत्तर प्रदेश के सीतापर में इमलिया सुल्तान पुर पुलिस पर गंभीर आरोप लगे आरोप है बेरहमी से पीटने के ये आरोप दो यूगकों ने लगाए जिनको पुलिस वालों ने सड़क सले कर ठाने तक पीटा कि अगये थे वही सवादस के आसपास हरनात्पू ठेके पर दारू ले ले तो उसने हमको मना किया कि भाई टाइम ओवर हो चुका है हम दारू नहीं दे पाएंगे तो हम दोलों लोग हम थे अब बिजय संकर थे हमारे साथ में तो हम दोलों लोग रोड तक पहुंचे थे उ गाड़ी पे लगाया था पीछे पीछे हमारा वह जो ठेके पर दारू बेशता है वो था पीछे पीछे अब वो गाड़ी दो मिनट भी नहीं लगे गाड़ी आई अब वो उतर के अब यहां देखिए यह देखिए जो है पीज़ना स्टार्ट कर दिया डारे ना कोई बात कि से पीटते ही रहे हैं इलाके के प्रदान का कहना है कि सूचना मिली ठाने गए वहां से इन दोनों को साथ लेकर आए प्रदान का भी कहना है शरीर पर निशान इस बात के गवाँ है इनको पीटा गया पुलिस अधिकारी इस मामले की जाच कर रहे हैं पीट दोनों यूकों से पूश्टाच की जा रही है उनके बयान नोट किये जाएंगे उन पुलिस वालों से भी पूश्टाच होगी जिन पर पिटाई के आरोप गेंद पुलिस अधिकारीों के पाले में है अब देखना होगा कि वो इसको खेलते कैसे हैं इमरिया सुल्तान प्रसेश शाम शुक्ला के साथ ब्यूरो रिपोर्ट स्टार नियूज हम इस वक्त मौझूद है घटना इस्थल पर जहां पर बीटे 21 मई से लापता संतूस दिवारी का सवच्छत विच्छत अवस्था में एक जाडियों के खेत के अंदर गन्मे के खेत में बरामद हुआ है हला कि पुलिस मौक्ते पर बहुच गई है और आगे की विधित कार्मे में जुड़ गई है और आज सुबह उनका सव गाम अकबापर पर पड़ता है वहां उनका सव जो है छत विच्छत अवस्था में खेत के बीच में पड़ा मिला है तक कहीं नहीं मिला तो होता नहीं कि घर पर भूनने लेंगे तो तक कहीं नहीं पुलिस को कंप्रेंट किया ठीक है पुलिस ने कंप्रेंट ले लेकिन किसी ब्रकार की कोई कारावहिं नहीं होई जब तक क्रिछन नहीं मेड़ा पर जो कर्षस करती है और यहां पर गाहन हे उसको पीम के लिए बेगने की तयारी भी शुरू کرती गई है यहारी वहां है जिसमें वो सव रक्षर ले जाया जा रहा है फिलाल आपको बता दें कि ये पूरी घटना कोटवाली गिस्वाई लाके के ग्राम अकबापुर्थी है और अकबापुर्थ में जो ये शव चत्विच्छत अवस्था में वरामद हुआ है ये कोटवाली गिस्वाई लाके के महला जजजर निवासी संतोस्तिवारी सनाब विनोत कुमार का सव है और ये शव चत्विच्छत अवस्था में यहाँ पड़ा मिला है फिलाल पुलिस आगे की विधित कारवाई पुलिस ने सुरू कर दी है मौके पर तमाम परिजन यहाँ पर मौझूद है और ये शव चत्विच्छत अवस्था में सव मिलने से परिजनों को रोरो कर बुरा हाल है फिलाल बिस्वाई से इस्टा नीज़ पर आशुतोष